In the given circuit the voltmeter records 5 volt. The resistance of the voltmeter in ohm is. देखो, अभी तक जो हमने voltmeter कंसीडर किया था, उस voltmeter का कुछ भी रेजिस्टेंस नहीं था, लेकिन यहाँ के केस में उसने कहा है कि voltmeter का रेजिस्टेंस पता करो। जब voltmeter कितनी रीडिंग दे रहा है? 5 वोल्ट। voltmeter किसकी रीडिंग देगा? वोल्टेज की। जो वोल्टेज वहाँ आएगा उसकी रीडिंग voltmeter देगा। अच्छा, हमको पता करना है voltmeter का रेजिस्टेंस कितना होगा। कैसे करें?
voltmeter को पैरेलल में पोटेंशियल सेम रहेगा।
हाँ जी,
उसका वोल्ट वोल्ट नीचे हंड्रेड
हाँ, अच्छा ठीक है, मैं पॉइंट्स दे देता हूँ। इसको नाम देता हूँ ए, इसको देता हूँ बी, इसको देता हूँ सी और डी। अब बोलो आसान होगा।
दोनों का फाइव वोल्ट है पैरेलल।
ये दोनों का पैरेलल में कितना रहेगा? आपको कैसे पता कि 5 वोल्ट रहेगा? अच्छा, voltmeter का 5 वोल्ट है तो यहाँ भी कितना आ जाएगा? ये जबरदस्त बात हुई, voltmeter का 5 वोल्ट है और voltmeter इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस कनेक्ट है, तो इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस भी पोटेंशियल कितना आ जाएगा? 5 वोल्ट। और इन दोनों को पैरेलल कॉम्बिनेशन में लेने के बाद जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आएगा उसके अक्रॉस भी कितना हो जाएगा? 5 वोल्ट। मतलब ये है कि इस जगह पर आने वाला पोटेंशियल कितना? 5 वोल्ट, और बचा पूरा पोटेंशियल कितना है? 10 वोल्ट। तो बचा कितना? 5 वोल्ट। तो यहाँ कितना आ गया? 5 वोल्ट का पोटेंशियल यहाँ पर आ गया। अब इतना तो कैलकुलेट हुआ, बहुत सही, पहले स्टेप बहुत जबरदस्त थी। अब क्या करें? आई आ जाएगा। कैसे आएगा करंट? ओहम्स लॉ से। कहाँ पे ओहम्स लॉ अप्लाई करूँ? ए बी पर, सी डी पर, ए सी पर, बी सी पर या बी ई पर या किसी और जगह पर? कहाँ अप्लाई करूँ? ए बी पर अप्लाई करूँ। तो ए बी के ऊपर मैं देखूँ तो यहाँ पे आने वाला करंट मुझे कैलकुलेट हो सकता है। कैसे कैलकुलेट हो सकता है? मैं यहाँ के करंट को नाम देता हूँ आई वन, यहाँ के करंट को नाम देता हूँ आई टू और यहाँ के करंट को नाम देता हूँ आई, आई दूं क्या नाम? क्यों आई दूं? और ये आई किसके बराबर होगा? देखो जितना करंट बैटरी से निकलेगा यहाँ दो जगह डिवाइड होगा, यहाँ आकर दोनों करंट मिल जाएँगे और यहाँ कितना करंट फ्लो होगा? I one plus I two, मतलब I is equal to I one plus I two हो जाएगा। करेक्ट है इतना? बहुत अच्छा। अब हम आई वन पता करने की कोशिश करेंगे। आई वन कैसे पता करें? आई वन पता करने के लिए ए बी के ऊपर ओहम्स लॉ अप्लाई करते हैं। ए बी पर ओहम्स लॉ अप्लाई किया। ओहम्स लॉ क्या कहता है? पोटेंशियल बराबर होगा करंट इनटू रेजिस्टेंस। तो यहाँ पे क्या लिख सकता हूं मैं? Potential across A B is equal to current flowing through A B times of resistance across A B. Potential across A B कितना है? 5। करंट कितना फ्लो हो रहा? आई वन के बराबर, और रेजिस्टेंस कितना है? 5 वोल्ट। मतलब करंट कितना आ जाएगा? 5 5 कैंसिल, आई वन का वैल्यू आ जाएगा 1 एम्पियर। तो I one is equal to 1 ampere. I one तो हमको मिल गया। अब क्या करें जी? हाँ ठीक है ना, तो अब क्या करें? रेजिस्टेंस हमको पता करना है ना।
लाइसेंस की वैल्यू
रेजिस्टेंस की वैल्यू अच्छा हंड्रेड है। Sorry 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 I apologise sorry so this is five क्या कर रहा हूँ मैं? This is what hundred so it is hundred so answer आ जाएगा। फाइव बाई हंड्रेड ट्वेंटी आ जाएगा। किधर से ट्वेंटी बाबा? वन अपॉन ट्वेंटी अच्छा वन अपॉन ट्वेंटी तो फाइव अपॉन हंड्रेड कितना हो जाएगा? फाइव अपॉन हंड्रेड मतलब ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव एम्पियर सही है ये? फाइव अपॉन हंड्रेड ये हमारा करंट आ गया। अब क्या करें? करंट डिवाइड हो रहा है। तो हमको क्या, ये करंट डिवाइड होने वाले तो पता चला। हम ये सारी मेहनत कर किस लिए रहे हैं? रेजिस्टेंस पता करने के लिए। यहाँ का रेजिस्टेंस पता करना है ना हमको। यहाँ का रेजिस्टेंस पता करना है। तो यहाँ पे ओहम्स लॉ अप्लाई करते हैं तो क्या फॉर्मूला हो जाएगा? V equal to I R यहाँ का पोटेंशियल कितना? फाइव यहाँ का रेजिस्टेंस कितना? पता नहीं। पता नहीं। और यहाँ का करंट वो भी नहीं पता। अगर करंट पता चल जाए वोल्टेज तो पहले से ही पता है। अगर यहाँ का करंट पता चल जाए तो काम हो गया हमारा। करंट कैसे पता करें वहाँ का?
I I
I equal to I one plus I two से तो आई भी तो नहीं पता ना। पहले I find कर लेंगे। ये कैपिटल I कैसे पता करेंगे? We by are कैसे we by are कौन सा we by are किस जगह पर?
total potential दस दिया
टोटल पोटेंशियल 10 दिया भाई आगे।
करंट ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो
करंट टोटल करंट नहीं है ना बेटे वो। ये I one है। इसमें से फ्लो होने वाला करंट हमको टोटल करंट चाहिए। कैसे करेंगे? हाँ जी।
R equal
are equivalent लेंगे। आर इक्विवेलेंट लेने के लिए ये आर तो अवेलेबल ही नहीं है। आंसर आपके सामने है, बिल्कुल सामने। मैं करवा नहीं रहा, आपसे चाहता हूँ। हमको निकालना है ये आई की वैल्यू। टोटल करंट है ये। ये कैसे निकालेंगे? जी? 150 का कितना हो जाएगा? नहीं बेटे, नहीं ले सकते ना। पहले आपको ये पैरेलल सॉल्व करना पड़ेगा। उसके बाद ये दोनों का कुछ कर सकते हैं आप। जब ये, ये जब तक ये सर्किट सॉल्व नहीं होंगे, इसको हाथ नहीं लगा सकते।
तो बी में से I current
बीई में से आई करंट जा रहा, सही है, आगे बढ़ो। जी, कैसा मिलेगा?
I मिल जाएगा V by R
ये बात हम यही चाह रहे थे। अब ये जंक्शन के ऊपर देखो बीई के अक्रॉस पोटेंशियल कितना? फाइव और रेजिस्टेंस कितना? फिफ्टी। तो ओहम्स लॉ के अंदर के दो वेरिएबल अवेलेबल है ना, तो क्या मसला फिर? तो हम ओहम्स लॉ अप्लाई करेंगे। कहां पर? बीई पर। बीई पर अप्लाई करो ओहम्स लॉ। ओहम्स लॉ क्या कहता है? Potential across BE is equal to current across BE circuit into resistance of BE. Potential कितना आया यहाँ पर? फाइव। करंट कितना है? कैपिटल I, और यहाँ का रेजिस्टेंस कितना है? फिफ्टी। मतलब करंट का वैल्यू कितना आ जाएगा? फाइव अपॉन फिफ्टी, मतलब आंसर आ जाएगा one upon ten. One upon ten मतलब कितना? जीरो पॉइंट वन एम्पियर। मतलब टोटल करंट हमको मिल गया। अब आगे बढ़ो, हम क्या किसके लिए मेहनत कर रहे हैं?
यहाँ का रेजिस्टेंस, यहाँ का रेजिस्टेंस कैसे आएगा? ओहम्स लॉ से। ओहम्स लॉ के लिए यहाँ का पोटेंशियल अवेलेबल है, है, यहाँ का करंट अवेलेबल नहीं है। अब यहाँ का करंट कैसे पता करेंगे? हमको पता है इक्वेशन, क्या क्या इक्वेशन है? I is equal to I one plus I two. I कितना आया? Zero point one. I one कितना आया? Zero point zero five. I two कितना आ जाएगा? आई टू बताइए कितना आएगा? Zero point one minus zero point zero five. इसको माइनस करो कितना आएगा? कितना आएगा? कितना आएगा? 0.05 आता है। कैसे आएगा? 0.1 और 0.05 बराबर कर रहा हूं मैं? नहीं कर रहा हूं। क्या गलत है इसमें? डेसिमल के नीचे डेसिमल लिखना चाहिए, तो हमको जीरो कहाँ लिखना चाहिए? जीरो के नीचे। यहाँ पे जीरो लिख लिया। अब ये बराबर सब्ट्रैक्शन होगा, यहाँ कितना होगा? जीरो। यहाँ जीरो से फाइव माइनस नहीं हो सकता, कैरी कर लो। यहाँ आ गया जीरो, ये बन गया टेन, तो ten minus five five, zero minus zero zero, और ये जीरो, तो फाइव आंसर आएगा क्या? नहीं, दो के बाद डेसिमल आएगा, जीरो पॉइंट जीरो फाइव। तो यहाँ पे आई टू का वैल्यू हमको मिल गया, I two is equal to zero point zero five. क्या हमारा सर्किट सॉल्व हो गया? किसके लिए मेहनत कर रहे हैं हम? वी पता करने के लिए। अब ओहम्स लॉ अप्लाई करो, कहाँ पर? ओहम्स लॉ अप्लाई करो, कहाँ पर? सी डी पर। सी डी पर ओहम्स लॉ अप्लाई करते हैं तो ओहम्स लॉ क्या बताता है? Potential across C D is equal to current flowing through C D times of resistance of C D. अब सॉल्व करते हैं, पोटेंशियल अक्रॉस सी डी कितना है? 5 इज इक्वल टू करंट कितना आया? 0.05, और वहां का रेजिस्टेंस हमको पता करना है, जिसको कहा गया रेजिस्टेंस ऑफ voltmeter. मिफ्रा क्या कर रहे हैं आप? बराबर है ये। अब करंट कैसे पता करेंगे? सॉरी रेजिस्टेंस कैसे पता करेंगे? R V equal to five upon zero point zero five. अब 0.05 का टेबल तो किसी को भी नहीं आता, लेकिन 5 का आता है, तो क्या करेंगे? 0.05 को बना देंगे 5, तो ये क्या हो जाएगा? 5 upon five into ten power minus two, ये बन गया R V. Five five cancel, ये क्या बच गया? R V is equal to one upon ten power minus two. Ten power minus two ऊपर आ गया तो बन गया टेन पावर प्लस टू, मतलब आंसर आना चाहिए हंड्रेड ओहम।